चलिए ये हो गया आपका कौन सा? 1939। 1939 के बाद अपन नेक्स्ट देखते हैं कौन सा? 1946। समझ में आ रहा है? अगला कौन सा है? तो 1946, 1946। 1946 में क्या हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट पॉइंट है, याद रखना है। छत्तीसगढ़, आ रहा है सबको समझ में क्या? छत्तीसगढ़ 1946 में क्या हुआ? छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन हुआ। समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन हुआ। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन कब हुआ है? तो क्या याद रखेंगे आप? छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन 1946 में हुआ है। आ रहा है समझ में? मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच के गठन के संस्थापक कौन है? तो इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच के गठन के संस्थापक ठाकुर प्यारेलाल सिंह है। आ रहा है सबको समझ में? छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच के गठन जो हुआ था उसके संस्थापक कौन है? तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह है। आ रहा है बात सबको समझ में? एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण से संबंधित आपका छत्तीसगढ़ में स्थापित पहला संगठन कौन था? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है भाई, याद रखना है हमको कौन सा? छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण से संबंधित आपका स्थापित पहला संगठन कौन सा है? तो छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच है। इसके संस्थापक कौन है जी? तो ठाकुर प्यारेलाल सिंह है। आई बात समझ में? ठीक, ये छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण हेतु क्या है? स्थापित पहला संगठन है। क्लियर हो गया सबको? एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन कौन से स्थान पर हुआ था? तो हम क्या याद रखेंगे भाई? छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन का स्थापना कहाँ हुआ था? राजनांदगांव में हुआ था। समझ आ रहा है? इतना सारा हमको 1946 के पॉइंट में याद रखने। क्या 1946 में क्या हुआ था? छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन हुआ था। इसके संस्थापक कौन है? ठाकुर प्यारे लाल सिंह है। ये एक छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण हेतु क्या था? पहला स्थापित संगठन था। फिर इसका स्थापना कहाँ हुआ है? तो एक चीज याद रखना है, जितना भी ठाकुर प्यारे लाल सिंह से संबंधित चीज आएगा उन सब में हमको क्या याद रखनी है जी? राजनांदगांव याद रखनी है। क्लियर हो गया? यह क्या था? 1946।
अगला डेट अपन लेकर के चलते हैं कौन सा, 1947। समझ में आ रहा है, 1947। तो क्या हुआ था हमारा, 15 अगस्त सन 1947। 15 अगस्त सन 1947 को हमारा जो भारत देश है, समझ में आ रहा है, वो हमारा भारत देश जो क्या हुआ था, आज़ाद हुआ था। समझ में आ रहा है, 15 अगस्त सन 1947 को हम क्या हुए थे, इंडिपेंडेंट हुए थे, आज़ाद हुए थे। आई बात समझ में? तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है, जब 15 अगस्त सन 1947 को भारत आज़ाद हुआ तो छत्तीसगढ़ किसका हिस्सा था? तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट याद रखेंगे किसका हिस्सा था, तो मध्य प्रांत प्लस आपका बरार का हिस्सा था। समझ में आ रहा है किसका हिस्सा था भाई? तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है जी पॉइंट हमको याद रखनी है, मध्य प्रांत एवं बरार का ये क्या था, हिस्सा था। समझ आ रहा है? ठीक, ये क्या हो गया हमारा 1946 में छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन हुआ था। इसके संस्थापक कौन है? ठाकुर प्यारेलाल सिंह है। आ रहा है बात समझ में? फिर अगला याद रखेंगे, ये छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण मंच हेतु स्थापित क्या था, पहला संगठन था। समझ में आ रहा है? ये कहाँ हुआ था? राजनांदगांव में हुआ था। अगला डेट है हमारा कौन सा, 1947। 1947 1947 में क्या याद रखेंगे, 15 अगस्त सन 1947 को हमारा भारत देश आज़ाद हुआ। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, 15 अगस्त सन 1947 को भारत देश आज़ाद हुआ तो छत्तीसगढ़ किसका हिस्सा था? तो हम क्या याद रखेंगे, 15 अगस्त सन 1947 को जब भारत देश आज़ाद हुआ था तो छत्तीसगढ़ मध्य प्रांत एवं बरार का क्या था, सेंट्रल प्रोविंस प्लस बरार, ये दोनों के अंतर्गत क्या था, शामिल था। क्लियर है यहाँ बात सबको समझ में? ठीक, अब अपन अगला चलते हैं। अगला डेट कौन सा भाई, 1956। अगला देखते हैं अपन कौन सा, 1956। 1956 कहने का मतलब कौन सा डेट याद रखनी है हमको, 1 नवंबर सन 1956। समझ में आ रहा है, 1 नवंबर सन 1956 1956 को क्या हुआ जी, तो मध्य प्रदेश क्या बना, राज्य बना। समझ में आ रहा है? ठीक, उन्नीस सौ तिरपन में क्या हुआ, डॉक्टर फजल अली आयोग की अध्यक्षता में क्या किया गया, आपका राज्य निर्माण के लिए आपका एक समिति का गठन किया गया। ठीक है, एक आपका उन्नीस सौ तिरपन में उसी के तहत भारत में 14 राज्य और 6 केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए। समझ में आ रहा है, वो 14 राज्य में एक राज्य हमारा जो कौन था जी, तो मध्य प्रदेश था। ठीक है, वो मध्य प्रदेश हमारा राज्य कब बना है, तो 1 नवंबर सन 1956 को हमारा क्या हुआ, मध्य प्रदेश राज्य बना। समझ में आ रहा है, यही मध्य प्रदेश जब राज्य बना तो इसी के तहत अगला अपन देखते हैं, ठीक है, अगला अपन इसी 1956 में एक और पॉइंट देखते हैं कौन सा, तो यही 1956 में आ रहा है सबको समझ में। एक हमको याद रखना है छत्तीसगढ़ महासभा, समझ में आ रहा है? एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, क्या क्वेश्चन? छत्तीसगढ़ महासभा का गठन कब हुआ है? समझ में आ रहा है? तो हम क्या याद रखेंगे भाई, छत्तीसगढ़ महासभा का गठन कब हुआ है? तो ये आपका 1956 में हुआ है। समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ महासभा का गठन कब हुआ है? तो 1956 में हुआ है। आ रहा है सबको समझ में? ये एग्जाम, अब एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, छत्तीसगढ़ महासभा के संस्थापक कौन है? समझ में आ रहा है? तो छत्तीसगढ़ महासभा के संस्थापक कौन है? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल है। समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ महासभा के संस्थापक कौन है? तो हम क्या याद रखेंगे भाई? डॉक्टर खूबचंद बघेल है। आ रहा है बात सबको समझ में? एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं, छत्तीसगढ़ महासभा में अन्य कौन कौन से सदस्य थे, ये एग्जाम का क्वेश्चन पूछा गया है। तो छत्तीसगढ़ महासभा का जो गठन हुआ 1956 में, तो डॉक्टर खूबचंद बघेल थे। इनके अन्य सदस्य कौन थे? तो इनके अन्य सदस्य कौन थे? तो हरि ठाकुर और कौन थे? केयूर भूषण थे। समझ में आ रहा है? हरि ठाकुर और केयूर भूषण थे। समझ आ रहा है? ये दोनों क्या थे? इसके अन्य सदस्य थे। समझ आया? ठीक, अब एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा, क्या आपका छत्तीसगढ़ महासभा का गठन कहाँ हुआ था? तो हमको याद रखना है छत्तीसगढ़ महासभा का गठन राजनांदगांव में हुआ था। समझ में आ गया? ठीक, इसी में एक और क्वेश्चन पूछा गया है, छत्तीसगढ़ महासभा के महासचिव कौन थे? समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ महासभा के महासचिव कौन थे? तो हम क्या याद रखेंगे? दशरथ चौबे थे। छत्तीसगढ़ महासभा के महासचिव कौन थे भाई? तो दशरथ चौबे थे। ठीक है, इतना सारा हमको 1946 में याद रखना है। क्या याद रखेंगे? तो सबसे पहले ये आपका 1 नवंबर सन 1956 को मध्य प्रदेश राज्य बना। फिर अगला इसी में आपका 1956 में ही क्या हुआ? छत्तीसगढ़ महासभा का गठन हुआ। छत्तीसगढ़ महासभा के संस्थापक कौन है? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल हैं। इसके अन्य सदस्य कौन थे भाई? तो हरि ठाकुर एवं केयूर भूषण थे। ये केयूर भूषण का अगला अपन देखेंगे रानी ब्राह्मण की दुर्दशा, समझ में आ रहा है? ठीक, ये सब इनके रचनाकार थे छत्तीसगढ़ में। ठीक, इनके महासचिव कौन थे? दशरथ चौबे। और इन्होंने राजनांदगांव में क्या किया है? तो छत्तीसगढ़ महासभा का गठन किया है। क्लियर है सबको? अब अपन अगला देखते हैं, 1956 के बाद अगला डेट हमारा आता है कौन सा? 1967। अगला डेट कौन सा देखते हैं? 1967।
यही 1967 उन्नीस सौ सड़सठ में क्या हुआ है? तो छत्तीसगढ़, समझ में आ रहा है क्या हुआ है भाई? तो छत्तीसगढ़ भातृ संघ का गठन हुआ है। समझ में आ रहा है? उन्नीस सौ सड़सठ में क्या हुआ? छत्तीसगढ़ भातृ संघ का गठन हुआ है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ भातृ संघ, या इसी को इंग्लिश में बोला जाता है B R O T H E R H double O D, Chhattisgarh brotherhood association. समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ क्या आपका ब्रदरहुड एसोसिएशन, समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ भातृ संघ का गठन कब हुआ है? तो हम क्या याद रखेंगे, छत्तीसगढ़ भातृ संघ का गठन 1967 में हुआ है। छत्तीसगढ़ भातृ संघ के संस्थापक कौन है? समझ में आ रहा है भाई? छत्तीसगढ़ भातृ संघ के संस्थापक या ब्रदरहुड एसोसिएशन के संस्थापक कौन है? तो हम याद रखेंगे इसके भी संस्थापक कौन है जी? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल है। समझ में आ रहा है? डॉक्टर खूबचंद बघेल। छत्तीसगढ़ भातृ संघ या ब्रदरहुड एसोसिएशन हुए थे, इसके संस्थापक कौन है? तो हम क्या याद रखेंगे, इसके संस्थापक कौन है भाई? तो इसके संस्थापक कौन है? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, क्या क्वेश्चन आएगा? तो छत्तीसगढ़ भातृ संघ ब्रदरहुड एसोसिएशन का स्थापना कहाँ हुआ था? तो हम क्या याद रखेंगे, आपका इसका स्थापना जो है वो कहाँ हुआ था? तो राजनांदगांव में ब्रदरहुड एसोसिएशन का संस्थापना या स्थापना हुआ था। इसी में एक और पॉइंट आता है, क्या पॉइंट आता है भाई? तो छत्तीसगढ़ ब्रदरहुड एसोसिएशन या भातृ संघ के आपके क्या उपाध्यक्ष कौन थे? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखेंगे इसमें आपका द्वारिका प्रसाद तिवारी थे। समझ में आ रहा है कौन थे? तो हम क्या याद रखेंगे, द्वारिका प्रसाद तिवारी थे। समझ आया? ठीक, इतना सारा चीज हमको छत्तीसगढ़ ब्रदरहुड एसोसिएशन भातृ संघ के संस्थापक में याद रखना है। क्या क्या? तो सबसे पहले 1967, 1967 में छत्तीसगढ़ भातृ संघ या ब्रदरहुड एसोसिएशन का गठन हुआ था। फिर इसके संस्थापक कौन है? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल हैं। इसका स्थान कहाँ हुआ था संस्थापना स्थापना? तो राजनांदगांव में हुआ था। इसके उपाध्यक्ष कौन है? तो द्वारिका प्रसाद तिवारी हैं। क्लियर हो गया? ठीक, खूबचंद बघेल में हमको दो पॉइंट याद रखना है। यही जो डॉक्टर खूबचंद बघेल जी थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट, यहीं पे अपना एक याद रखेंगे। एग्जाम में क्वेश्चन आता है छत्तीसगढ़ से राज्यसभा सदस्य, आ रहा है सबको समझ में? छत्तीसगढ़ में राज्यसभा सदस्य के लिए नामित प्रथम व्यक्ति कौन है? ठीक है, ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, नामित व्यक्ति प्रथम कौन थे? तो याद रखेंगे छत्तीसगढ़ में राज्यसभा सदस्य के लिए नामित प्रथम व्यक्ति कौन है? तो डॉक्टर खूबचंद बघेल हैं। इसको 1967 में राज्यसभा सदस्य के लिए क्या किया गया था? तो छत्तीसगढ़ राज्य से इनका नियुक्ति किया गया था। समझ में आ गया? ठीक, अब अपन अगला देखते हैं। अगला है मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगला एक डेट याद रखना है 1975। अगला डेट हमारा कौन सा है भाई? तो 1975। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ राज्य का सुनियोजित संघर्ष। समझ में आ रहा है क्या क्वेश्चन आएगा? छत्तीसगढ़ राज्य का सुनियोजित संघर्ष कब शुरू हुआ था? ठीक है, छत्तीसगढ़ राज्य का सुनियोजित संघर्ष या आपका कब शुरू हुआ था? तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके सीजी व्यापम का पूछा गया प्रश्न है। समझ में आ रहा है? और ये आपको स्पेशली याद भी रखने हैं। समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ आपका राज्य का सुनियोजित संघर्ष कब शुरू हुआ था? तो 1975 में हुआ था। आ रहा है सबको समझ में? ठीक, अब अपन अगला देख देखते हैं कौन सा अगला डेट है हमारा 1976। समझ में आ रहा है? अगला डेट हमारा कौन सा है भाई? 1976, 1976। 1976 में अपने को ये याद रखना है नाम शंकर गुहा नियोगी। कौन सा नाम याद रखना है भाई? शंकर गुहा नियोगी या शंकर गुहा, इसको क्या कहते हैं? नियागी कहते हैं। समझ में आ रहा है? ठीक, इसको क्या बोलते हैं? शंकर गुहा नियोगी या शंकर गुहा नियागी। इन्होंने 1976 में छत्तीसगढ़, क्या? छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा, समझ में आ रहा है? छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किसने किया था? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट पॉइंट है, छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किसने किया था? तो हम क्या याद रखेंगे भाई? तो हमारा डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी या डॉक्टर शंकर गुहा नियागी। आ रहा है समझ में? ठीक, इन्होंने क्या किया था? छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किया था। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, कौन से स्थान पर डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी या नियागी ने छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किया था? तो भिलाई। कहाँ? भिलाई। जिला कहाँ? दुर्ग। भिलाई जिला दुर्ग में इन्होंने क्या किया था? छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किया था। हो गया।
अगला, अगला अपन डेट देखते हैं इसी में कौन सा, 1983। अगला डेट कौन सा है भाई, 1983। यही 1983 में कौन, शंकर गुहा नियोगी। कौन याद रखेंगे, 1983 में आपका कौन नाम याद रखेंगे भाई, डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी या डॉक्टर शंकर गुहा नियागी। इन्होंने छत्तीसगढ़, समझ में आ रहा है, इन्होंने क्या किया था, छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किया था। समझ में आ रहा है, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किसने किया था, तो क्या याद रखेंगे आप, छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किसने किया था, तो डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी या नियागी ने किया था। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, क्या क्वेश्चन आएगा भाई, डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी या नियागी ने छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन कहाँ किया था, तो हम याद रखेंगे कौन सा, भिलाई में किया था। ये अभी अपन इसको पूरा टॉपिक वाइज देख रहे हैं, इसके बाद इसका शॉर्टकट भी देखेंगे कैसे हमको शॉर्टकट टर्म्स में याद रखनी है। ठीक, तो ये हमारा क्या हो गया, 1976 में डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी ने छत्तीसगढ़ मुक्ति मोर्चा का गठन किया। कहाँ किया, भिलाई जिला दुर्ग। फिर 1983, 1983 में कौन, डॉक्टर शंकर गुहा नियोगी ने क्या किया था, छत्तीसगढ़ संग्राम मंच का गठन किया था। कहाँ, भिलाई जिला दुर्ग में। क्लियर है सबको यहाँ तक? ठीक, अब हम अगला देखते हैं कौन सा अगला है हमारा इसी में छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी। अगला क्या याद रखेंगे भाई, छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी का गठन कब हुआ था, तो आप याद रखिएगा छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी का गठन 1983 में हुआ था। आ रहा है बात सबको समझ में? छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी का गठन कब हुआ था, तो 1983 में हुआ था। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी के संस्थापक कौन है, तो छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी के संस्थापक कौन है भाई, तो पवन दीवान है। आ रहा है सबको समझ में? छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी के संस्थापक कौन है, तो पवन दीवान है। छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी के संस्थापक जो पवन दीवान है, इन्होंने कौन से जगह पर, कौन से स्थान पर पृथक पार्टी का गठन किया था, तो इन्होंने कहा, भिलाई जिला दुर्ग। समझ में आ रहा है, भिलाई जिला दुर्ग में इन्होंने क्या किया था? तो याद रखिएगा कौन सा, आपका छत्तीसगढ़ पृथक पार्टी का गठन किया था। पृथक से याद रखेंगे पवन, समझ में आ रहा है? पृथक से क्या याद रखेंगे जी? पवन। पृथक पार्टी का गठन किसने किया था? तो पवन दीवान ने किया था। क्लियर है सबको यहाँ तक? ठीक, इसी को जितना पॉइंट अपन अब तक देखे हैं उसको थोड़ा सा मैं रिवाइज कराता हूँ। क्या एक डेट वाइज, सबसे पहले सन अठारह सौ चौवन, ठीक, सन अठारह सौ चौवन में क्या हुआ? तो छत्तीसगढ़ में तहसीलदारी व्यवस्था की शुरुआत हुई, ये अपन देखे थे। ठीक है, छत्तीसगढ़ में अठारह सौ चौवन में तहसीलदारी व्यवस्था की शुरुआत हुई, जिसके तहत आरंभिक क्या बनाए गए? तीन तहसील, रायपुर, धमतरी और रतनपुर। फिर अपन अगला देखे कौन सा, 1861, सन अठारह सौ इकसठ में क्या किया गया? सेंट्रल प्रोविंस, मतलब कहने का मतलब है क्या, मध्य प्रांत का गठन हुआ। ये मध्य प्रांत का गठन हुआ, इसके तहत छत्तीसगढ़ में तीन जिले बनाए गए, रायपुर, बिलासपुर और संबलपुर। संबलपुर वर्तमान छत्तीसगढ़ में हिस्सा नहीं है। ये अठारह सौ इकसठ में सेंट्रल प्रोविंस का गठन हुआ। तो आपका नागपुर जिला महाराष्ट्र, समझ में आ रहा है, महाराष्ट्र का एक जिला है नागपुर, वहीं पे इसके हेडक्वार्टर बनाए गए। फिर 1862 देखे, 1862 में अपन क्या देखे भाई, तो छत्तीसगढ़ को संभागीय मुख्यालय का दर्जा दिया गया। आ रहा है बात समझ में, संभागीय मुख्यालय का दर्जा दिया गया। तो फिर क्या हुआ, इसके तहत छत्तीसगढ़ में संभाग बनाया गया, रायपुर को संभागीय मुख्यालय बनाया गया। फिर क्या हुआ, तो इसके तहत संबलपुर के मतलब जो संभागीय मुख्यालय के इनको क्या दिया गया, दर्जा दिया गया। और संभाग में क्या होते हैं कमिश्नर, तो पहले कमिश्नर इसके कौन थे, चार्ल्स सी एलियट थे। फिर अपन अगला डेट देखें हमारा कौन सा भाई, 1905। 1905 में क्या देखे जी, तो बंगाल विभाजन हुआ, भाषाई आधार पर प्रशासनिक शिथिलता के चलते आपका संबलपुर के क्षेत्र को उड़ीसा के क्षेत्र में शामिल किया गया। कोरिया, चांग बखार, उदयपुर, सरगुजा और जशपुर के क्षेत्र को छत्तीसगढ़ के क्षेत्र में शामिल किया गया। फिर अगला डेट अपन क्या देखे भाई, 1918। 1918 में क्या देखे जी, पंडित सुंदरलाल शर्मा, इन्होंने छत्तीसगढ़ का सुस्पष्ट रेखा चित्र या मानचित्र खींचा, इसीलिए इनको छत्तीसगढ़ के पहले स्वप्न दृष्टा कहे जाते हैं। फिर अपन अगला डेट देखे क्या भाई, 1924। 1924 में क्या देखे जी, तो 1924 में छत्तीसगढ़ आपका क्या हुआ था, जिला परिषद का क्या हुआ था, गठन हुआ था। फिर अपन अगला डेट देखें क्या भाई, उन्नीस सौ उनतालीस। उन्नीस सौ उनतालीस में क्या देखें अपन, आईएनसी का त्रिपुरी अधिवेशन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का त्रिपुरी कहने का मतलब जबलपुर अधिवेशन हुआ। फिर आपका क्या हुआ जी, मोस्ट इंपॉर्टेंट हम क्या याद रखेंगे, तो त्रिपुरी अधिवेशन हुआ भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का। तो पंडित सुंदरलाल शर्मा ने पहली बार पृथक छत्तीसगढ़ की यहाँ क्या की थी, मांग की थी। फिर अपन क्या देखे भाई 1946, 1946 में अपन देखे छत्तीसगढ़ शोषण विरोधी मंच का गठन ठाकुर प्यारेलाल सिंह ने राजनांदगांव में किया था। छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण हेतु क्या था भाई, पहला संगठन था। फिर अपन अगला डेट देखे भाई कौन सा जी, 1947। तो 1947 में छत्तीसगढ़ आपका जब 15 अगस्त सन उन्नीस सौ सैंतालीस तो मध्य प्रांत एवं बरार का हिस्सा था। फिर अपन क्या देखे भाई, अपन 1956 1 नवंबर सन 1956 को हमारा मध्य प्रदेश राज्य बना, तो उन्हीं के तहत छत्तीसगढ़ महासभा का गठन हुआ। खूबचंद बघेल ने इसके क्या किए, स्थापना किए। फिर अपन क्या देखे, इसके महासचिव कौन थे, दशरथ चौबे, और इसके अन्य इसके अन्य क्या देखे सदस्य कौन थे, तो हरि ठाकुर और केयूर भूषण थे। दोनों पॉइंट अपन देखे जी। फिर 1967 देखे, 1967 में छत्तीसगढ़ ब्रदरहुड एसोसिएशन या भारतीय संघ का गठन हुआ, ये दोनों राजनांदगांव में हुआ। क्लियर है सबको। फिर अपन अगला देखे कौन सा भाई, 1975, 1975 में छत्तीसगढ़ का सुनियोजित संघर्ष शुरू हुआ। समझ में आ रहा है जी, छत्तीसगढ़ का क्या हुआ, सुनियोजित संघर्ष शुरू हुआ। ठीक है। फिर अपन अगला क्या देखे भाई, 1976, 1976 में छत्तीसगढ़ आपका संग्राम मंच का गठन हुआ। समझ में आ रहा है, ठीक। फिर अपन क्या देखे 1983, 1983 में अपन क्या देखे तो छत्तीसगढ़ सोशल आपका आ, कौन सा दो देखे पृथक पार्टी का गठन पवन दीवान ने किया और इसमें शंकर गुहा नियोगी ने क्या किया था, गठन किया था। ठीक, ये इतना सारा पॉइंट हमको छत्तीसगढ़ राज्य निर्माण से संबंधित तथ्य में देखना है। इन ये अभी आपका आधा हुआ है, अगला नेक्स्ट लेक्चर अपन कल देखेंगे। यहाँ तक के लिए आप अच्छे से रिवाइज करिए, बार बार पढ़िए। Thank you so much.